हेलो, कैसे हैं आप लोग? मेरे चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। अभी बाज़ार से मैं सब्ज़ी लाई हूँ तो उसी को धोकर सुखाकर मैं फ्रिज में रख दूँगी। शाम का टाइम हो गया है, टप्पू बोल रहा है आज गुलाब जामुन बनाने के लिए, तो मैं जा रही हूँ बनाने के लिए ब्रेड के गुलाब जामुन। वो मैं आप लोग को भी दिखाऊंगी, तो चलिए फिर। ब्रेड वाले गुलाब जामुन बनाने के लिए हमें चाहिए आठ ब्रेड। मैंने इसके किनारों को निकाल लिया है, आप ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। इलायची दस से बारह, चीनी एक कप, पानी मैंने लिया है डेढ़ कप। जितना चीनी लेंगे उसके डेढ़ गुना हम पानी लेंगे। दूध मलाई वाला छः बड़े चम्मच। आप इलायची के जगह इलायची पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मेरे पास अभी नहीं थी तो मैं यही यूज कर रही हूँ। गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले हम चाशनी की तैयारी करेंगे, तो इसके लिए मैंने एक बर्तन गैस पर चढ़ा दिया है। चीनी डाल, पानी डाल दें। हम इसे मिक्स करेंगे। लो फ्लेम पर छः से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हम एक बर्तन में ब्रेड के छोटे छोटे टुकड़े हाथों से अच्छे से कर लेंगे। मसल मसल कर सारे जो ब्रेड है उनको अच्छे से टुकड़े कर एक पाउडर की तरह बना लेंगे। तो यहाँ देखिए मैं वही कर रही हूँ, जितने भी ब्रेड हैं सबको मैं पाउडर के जैसा हाथों से छोटे छोटे टुकड़े करके इसको हम इसी तरह से बना लेंगे। और जो भी दूध है उसको एक बार में हम नहीं डालकर थोड़े थोड़े दूध डालेंगे। जैसे एक बार में पहले दो चम्मच डालेंगे, दो चम्मच डालने के बाद फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर दूध कम लगे तो फिर इसे दो चम्मच इसमें और डालेंगे। इसके बाद हम इसको अच्छे से बनाएंगे। फिर इसमें अगर जो ज़्यादा हार्ड लगता है तो फिर एक दो चम्मच डालेंगे और फिर इसकी एक स्मूथ डो तैयार कर करेंगे। यहाँ मैंने कर लिया है तैयार, चिकना बना लिया है मैंने। अब इसकी छोटी छोटी लोई हम बनाएंगे। बिल्कुल इसी तरह से छोटी छोटी लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। उधर मेरी चाशनी बन रही है। आप चाहे तो इस तरह से करके इसमें किशमिश भी अंदर डाल सकते हैं। मैं नहीं डाल रही हूँ, मैं सिंपल बना रही हूँ क्योंकि टप्पू अभी अभी बोला है तो जल्दी में मैं बना रही हूँ, तो उसको इसी तरह से बना कर दूँगी।
तो मेरे सारे बॉल तैयार हो गए हैं। यहाँ तेल को मैंने गरम कर लिया। अब हम इन बॉल को इसमें फ्राई करेंगे। गैस बिल्कुल लो रखना है, तभी ये जल्दी बनकर तैयार होगा और अंदर से अच्छे से पकेगा। बच्चे को इस तरह की चीज़ें, बच्चे क्या बड़े को भी गुलाब जामुन बहुत पसंद है और ब्रेड के गुलाब जामुन तो बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए इसे चम्मच की सहायता से हम इसे पलट लेंगे अच्छे से और धीमी आंच पर ही इसे पकाएंगे। ये बहुत जल्दी ही बन जाता है। रक्षाबंधन पर इसे बना सकते हैं या जब भी कुछ मीठा खाने का मन हो तो बना सकते हैं। आज मैं फर्स्ट बार बना रही हूँ गुलाब जामुन, ब्रेड के गुलाब जामुन। ऐसे मैंने कई बार गुलाब जामुन बनाया, लेकिन ब्रेड के गुलाब जामुन मैं फर्स्ट टाइम बना रही हूँ।
गुलाब जामुन बनकर बिल्कुल रेडी।
तो यहाँ मेरे गुलाब जामुन बिल्कुल रेडी हो गए हैं, तो मैं निकाल रही हूँ। मैंने दो तीन बार सूजी के भी गुलाब जामुन बनाए हैं जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। और ब्रेड के गुलाब जामुन पता नहीं ये भी बहुत टेस्टी ही बनेंगे। तो यहाँ मैंने किचन टॉवेल पर इसे निकाल लिया है ताकि इसका जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा इसमें। और यहाँ मेरी चाशनी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। इसमें हम इलायची पाउडर भी डाल देंगे या इलायची के दाना डाल देंगे और जो भी बॉल था वो डाल देंगे और इसे धीमी आंच पर हल्का हल्का मिलाएंगे और इसे स्पून से थोड़ा दबाकर देखेंगे और इसे छोड़ देंगे तीन से चार मिनट के लिए, क्योंकि ये चाशनी में फूल जाते हैं तो फूल कर ये बड़े बड़े हो जाते हैं। तो इसीलिए हम लोग तीन चार से मिनट इसे छोड़ देंगे आंच पर। आंच पर छोड़ने के बाद इसे गैस से नीचे उतार के ठंडा कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी बने थे। बनाने में सिर्फ दस मिनट लगे और एक मिठाई स्वीट्स रेडी हो गई है। तो अब शाम के आठ बज चुके हैं और आज मैं बनाने वाली हूँ वेज पुलाव। सिंपल रेसिपी है, सारी सब्जियों को डालकर बनाऊंगी। तो इसके लिए मैंने एक पत्ता गोभी, एक शिमला मिर्च, एक गाजर, दो टमाटर, दो आलू, हरी मिर्च, प्याज और धनिया पत्ता लिया है। इसको सारी सब्जियों को अच्छी तरह से बारीक काट लेंगे। प्याज को भी मैंने काट लिया है। अब कुछ सूखे मसाले डालेंगे हम इसमें। इसके लिए मैंने लिए हैं दालचीनी, काली मिर्च, लौंग और इलायची। ये सब डालना ये बिरयानी में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, टेस्ट इसी से आता है। तो मैं वही कर रही हूँ, यहाँ निकाल लूँगी। अब कुकर चढ़ा देंगे इसमें। आज बहुत सिंपल खाने का मन था तो इसीलिए सिर्फ आज बिरयानी और दही, यही रात का खाना आज हम लोग खाएंगे। और चटनी भी पीस लूँगी। तो इसके लिए मैंने कुकर को गरम कर दिया, उसमें सरसों तेल डाल रही हूँ। सरसों तेल डालने के बाद जीरा डालने के बाद जो भी खड़े मसाले थे वो डाल दिया है मैंने। वो जब चटकने लगा तो मैं प्याज डाल रही हूँ और हरी मिर्च। जब ये थोड़ा हल्का ब्राउन हो जाएगा तो फिर इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। एक से दो मिनट के बाद फिर टमाटर, आलू, जो भी सारी सब्जियाँ थी जो हमने काटा था वो सारा मैं डाल दूँगी। ये बहुत झटपट बनकर तैयार हो जाता है। सारी सब्जियों को मिलाकर अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और मेरे घर में तो सबको पसंद है। तो आज मेरा वही मन किया कि मैं बनाऊं, क्योंकि मार्केट से आने के बाद थोड़ी सी थकान हो चुकी थी, तो झटपट में मैंने सोचा क्यों ना मैं ऐसा कुछ बनाऊं जो सबको पसंद आया। तो यहाँ मैं हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर डाल दिया है। दो चार मिनट सब्जी को फ्राई करने के बाद हम मसाले डालेंगे। तो मैंने वही किया है, मसाले डाल दिया है और यहाँ देखिए ये भून चुका है, फ्राई हो चुका है सब्जी। अब इसमें मैं डालूँगी नमक टेस्ट के अनुसार। ये भी हो चुका है। अब इसमें हम चावल मैंने भिगो कर रखे थे, धो लिया था अच्छे से, उसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी। ये देखिए मैंने बताया था ना कि बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं और मेरा इसमें एक दो ट्रिक है जो मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। तो मैं इसमें आधा नींबू का रस डाल रही हूँ। अब जो मेरा ट्रिक है वो देखिए, मैं इसमें डाल रही हूँ लास्ट में घी। जी, कुकर बंद करने से पहले मैं हमेशा एक चम्मच घी इसमें बिरयानी मसाला डालकर डालती हूँ। अभी मेरे पास बिरयानी मसाला नहीं है तो मैं सिर्फ घी डाल रही हूँ। अब इसका ढक्कन बंद करके एक सीटी आने देंगे। उसके बाद आप लोग देखिएगा कि कितना टेस्टी पुलाव तैयार है। तो धनिया पत्ता से मैंने सजा लिया है और यहाँ मेरा भेज पुलाव कहिए, बिरयानी कहिए, ये बहुत ही टेस्टी बने थे और देखिए कितने खिले खिले बने हैं। तो कैसा लगा आप लोग का आज का वीडियो, मेरे गुलाब जामुन और मेरा Veg Biryani आप लोग को पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर।